आज हम बनाएँगे एकदम शादियों और पार्टी में बनने वाला शाही पनीर की सब्ज़ी। वही खुशबू, वही टेस्ट, बहुत ही मज़े की सब्ज़ी आप ट्राई करके देखिएगा। तो चलिए बहुत ही मज़ेदार पनीर की सब्ज़ी बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पर मैंने लिया है दो बड़ी साइज़ का प्याज लिया है, साथ ही यहाँ पर दो टमाटो लिया है और साथ ही यहाँ पर खूब सारा मैंने बादाम लिया है। कप से अगर मेज़र करो हमने यहाँ पर एक कप बादाम लिया है। तो इन सब का हमें एकदम फाइन पेस्ट तैयार करने का बिना पानी डाल के। तो ये लीजिए, तीनों चीज़ों को हमने यहाँ पर पीस लिया है। बादाम पीसने वक्त यहाँ पर मैंने दो से तीन टेबल स्पून पानी का भी इस्तेमाल किया है। तो चलिए आगे का प्रोसेस देखते हैं। और साथ ही यहाँ पर मैंने 250 ग्राम पनीर लिया है। पनीर को आप आपकी पसंद के हिसाब से किसी भी तरह से काट कर लीजिए। पहले हम पनीर को फ्राई करेंगे। फ्राई करके हम सब्ज़ी बनाएँगे ना, टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। इसके लिए यहाँ पर कुकिंग ऑयल डाल दिया है टू टेबल स्पून। अभी हम पनीर को हल्का सा फ्राई करेंगे। आप यहाँ पर घी का भी इस्तेमाल कर सकते हो। और अब हम पनीर को मीडियम फ्लेम पर हल्का सा फ्राई करेंगे। पनीर हमारा फ्राई हो गया है, इसे मैं बिल्कुल भी ज़्यादा फ्राई नहीं कर रहा हूँ। अब हम गैस का फ्लेम बंद कर देते हैं और इसे एक प्लेट में निकाल देते हैं। और अब हम सब्ज़ी बनाते हैं। वही कढ़ाई पर यहाँ पर तीन टेबल स्पून ऑयल डाल दिया है। आप कोई सा भी ऑयल से बना सकते हो। सबसे पहले यहाँ पर मैं डाल दिया है ज़ीरा, तीन इलायची, दो तीन दालचीनी और एक तेज़पत्ता और काली मिर्च डाल दिया है। इन्हें भी हम हल्का सा फ्राई करते हैं। इनमें से बहुत ही अच्छा खुशबू निकलेंगे। और मसाला भुन गया है। अब यहाँ पर हम डाल देते हैं प्याज वाला पेस्ट और इसी के साथ हम डाल देते हैं टमाटर का पेस्ट, क्योंकि दोनों भी कच्चा है इसलिए मैंने साथ ही डाल दिया है। और अब इसे हम चार से पाँच मिनट करके अच्छी तरीके से भुनना है। और इसी के साथ मैं डाल दिया है एक टेबल स्पून अदरक और लहसुन का पेस्ट। आप चाहे यहाँ पर फ्रेश के भी इस्तेमाल कर सकते हो। और इन मसाला को हम बहुत ही अच्छे से भुनना है। मसाला जो है ना भुन गया है, टमाटर और प्याज के जो कच्चापन है ना वो भी निकल गया है। यहाँ पर अभी मैं ऐड करूँगी यहाँ पर हाफ टेबल स्पून सॉल्ट। तो आप आपके हिसाब से ऐड कर दीजिए। थोड़ा सा हल्दी पाउडर, साथ ही यहाँ पर मैं डाल दिया है धनिया पाउडर और यहाँ पर कश्मीरी मिर्ची पाउडर डाल दिया मैंने। कश्मीरी मिर्ची पाउडर डाले तो बहुत ही अच्छा कलर आएगा। साथ में यहाँ पर मैंने डाल दिया है पनीर मसाला एक पैकेट। आप किसी भी ब्रांड का भी पनीर मसाला का इस्तेमाल कर सकते हो या तो किचन किंग मसाला भी इस्तेमाल कर सकते हो। देखिए इन्हें भी हमने मिक्स कर लिया है। अब यहाँ पर मैं फ्रेश दही डाल रहा हूँ सिर्फ टू टेबल स्पून। तो आप यहाँ पर ज़्यादा खट्टा दही इस्तेमाल मत करें। तो इसे भी हम अच्छे से मिला देते हैं मसाला के साथ।
तो मसाला के साथ दही को हमने बहुत ही अच्छे से भून लिया है। हम यहाँ पर अभी ऐड करेंगे काजू वाला पेस्ट और साथ ही साथ यहाँ पर जिस कटोरी में काजू था उस कटोरी में मैं थोड़ा सा पानी भी ऐड कर रहा हूँ। तो काजू वाला पेस्ट डालने के बाद हमें इसे गैस का फ्लेम लो रख के इसे एक मिनट के लिए लगातार अच्छे तरह से भुनना है। तो काजू का पेस्ट डालने के बाद इसे कंटिन्यू लगातार चलाना है ना तो काजू का जो पेस्ट है ना वो तले में लग सकता है। साथ ही यहाँ पर मैं कसूरी मेथी डाल दिया है। देखिए मसाला को बहुत ही अच्छे से भून लिया है। अभी यहाँ पर मैंने लिया है थोड़ा सा मलाई। तो ये वही मलाई है, घर पर है ना, हम लोग दूध वगैरह गर्म करते हैं, ऊपर जो जमा होते हैं ये मलाई मैंने यहाँ पर डाल दिया है। डालने के बाद इसे भी अच्छे से मसाला के साथ मिला देते हैं और इसे एक या दो सेकंड के लिए हम मिक्स करके पकाते हैं। यदि आपके पास दूध की मलाई ना हो तो आप यहाँ पर फ्रेश क्रीम का भी इस्तेमाल कर सकते हो। तो अभी इसे हम लीड लगा के पाँच मिनट के लिए छोड़ देते हैं। तो पाँच मिनट हो गया है, देखिए ऑयल छोड़ दिया है, मसाला अच्छे से पक गया है। और अब हम इसमें फ्राई किया हुआ सारा पनीर डाल देंगे। पनीर को पहले हम ग्रेवी के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे और मिक्स करने के बाद हम यहाँ पर आधा ग्लास के करीब पानी डालेंगे। तो यहाँ पर मैंने गर्म पानी लिया है, यहाँ पर आप गर्म पानी का ही इस्तेमाल करें। तो यहाँ पर आपको कितना ग्रेवी पसंद है उस हिसाब से आप पानी डाल दीजिए। तो पानी ऐड करने के बाद इसे गैस का फ्लेम मीडियम रख के दो से तीन मिनट हम ढककर पकाएँगे और लास्ट में यहाँ पर हम डाल देते हैं घी। तो यहाँ पर मैं घी डाल दिया है, आप चाहे पर बटर का भी इस्तेमाल कर सकते हो। बस यहाँ पर इसे पाँच मिनट के लिए ढक के छोड़ देते हैं। हमें पनीर को पकाते हुए यहाँ पे तीन से चार मिनट हो गए हैं और ये हमारा शाही पनीर का सब्ज़ी बनकर तैयार हो गया है। ये देखिए इसकी ग्रेवी का टेक्सचर एकदम बहुत ही मज़ेदार और दानेदार ग्रेवी के साथ बनकर तैयार हुई है। फ्रेंड्स, आपको ये सब्ज़ी देखने में ही समझ आ रही होगी, ये सब्ज़ी बहुत बहुत ज़्यादा टेस्टी बनी हुई है। अगर आपको मेरा आज का ये वाला वीडियो पसंद है तो वीडियो के नीचे लाइक का बटन है, लाइक कर दीजिए। चैनल पर पहली बार तो सब्सक्राइब कीजिए। तब तक के लिए बाय बाय एंड अल्लाह हाफिज़। फिर मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ।